हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तो यहाँ पे अगर आप लोग वाटसप में कोई भी स्टेटस वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं बट यहाँ पे आपके फोन पर कोई भी स्टेटस वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है तो इस problem को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस video में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर इस problem को solve करना है तो इस problem को solve करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रहे रखना पड़ेगा कि आपको सबसे पहले ये चेक करने कि आपके phone पर internet सहीं से चर रहा है कि नहीं चर रहा है अगर नहीं चर रहा है तो आप लोग अपने phone पर जो aeroplane mode है उसको एक बार ये on करिए और उसको दुबारा से बंद कर दीजे तो आपके phone पर थोड़ा बहुत network आ जाएगा अब यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले play store को open करना है और यहाँ पर आपको जो whatsapp का application है ना उसको आपको यहाँ पर update कर लिए तो whatsapp application को आप लोग यहाँ पर update कर लिजिए उसके बाद यहाँ पर आपको जो है update करने के बाद आपको यहाँ पर setting को open करना है setting को open करने के बाद यहाँ पर आपको application पर जाना है उसके बाद यहाँ पे आपको manage application पे जाना है और यहाँ पे आपको search bar पे click करना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से whatsapp लिखना है whatsapp लिखने के बाद आपको यहाँ पे whatsapp को open करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो फिर यहाँ पे आपको data uses को option आता है यह वाला restricted data uses को option आ रहा है तो आपको यहाँ पे इसको click करना है click करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको wifi and mobile data को option आता है तो दोनों option को आपको यहाँ पे इसको enable करना है दोनों option को आप लोग यहाँ पे enable कर लिजिए उसके बाद यहाँ पे आपको OK करना है जैसे ही आप लोग इसको OK करेंगे ना तो आपकी problem यहाँ पे solve हो जाएगी और यहाँ पे आपको कोई भी problem नहीं आएगी जब आप लोग यहाँ पे कोई भी status वीडियो WhatsApp में upload करेंगे तो OK तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में